नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ omkareswer jyotirling की यात्रा की संपूर्ण जानकारी आप सभी के साथ शेयर करूंगी। omkareswer jyotirling कैसे जाएं, कहां ठहरें, क्या खाएं, क्या दर्शन करें और कैसे परिक्रमा करें। omkareswer jyotirling के साथ साथ आप mamleswer jyotirling के दर्शन की संपूर्ण जानकारी आप सभी प्राप्त कर सकेंगे। omkareswer jyotirling मध्य प्रदेश के खंडवा जिले के नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। यदि आप रेल मार्ग से जा रहे हैं तो रतलाम रेलवे स्टेशन पे पहुंचकर आप जा सकते हैं और सबसे नज़दीक इंदौर, जो कि बहुत बड़ा शहर है, इंदौर पहुंच जाएं और इंदौर से आपको आधा आधा घंटा पर omkareswer के लिए बस मिलेगी, जो कि सबसे पहले आप भारत की किसी भी कोने हैं तो सबसे पहले आप इंदौर पहुँचे। इंदौर से आपको सरवटे बस स्टैंड जाना पड़ेगा, जो कि ऑटो के द्वारा आप सरवटे बस स्टैंड पहुँचे और वहाँ से आपको एक सौ चालीस रुपये मात्र बस का किराया दे करके आप omkareswer पहुंच सकते हैं, जो कि चार घंटे की दूरी तय करके आपको ले जाएगी। omkareswer में कहाँ ठहरे? वैसे तो omkareswer में ठहरने के लिए बहुत सारे होटल, धर्मशाला और आश्रम हैं, पर सबसे बेस्ट आप गजानन महाराज धर्मशाला ट्रस्ट में रुके, जहाँ पर आपको यहाँ की रूम का किराया, नॉन एसी रूम का किराया चार सौ रुपये से स्टार्ट होगा और एसी रुपये एसी रूम यदि आप लेना चाहें तो नाइन हंड्रेड फिफ्टी से स्टार्ट होगा। यहाँ पर आपको दो हज़ार तक के रूम में रूम भी मिल जाएंगे और चार सौ, पाँच सौ, सात सौ रुपये की भी रूम अवेलेबल है। साथ ही यहाँ भोजनालय है, जो कि चालीस रुपये प्रति व्यक्ति करके आप यहाँ भोजन प्राप्त कर सकते हैं। आप रात भर यहाँ स्टे करके सुबह स्नान करके आप ओमकारेश्वर मंदिर की लाइन में लग जाएं। ये बहुत ही खूबसूरत, अलौकिक, अद्भुत निर्माण किया गया। इस मंदिर का निर्माण अहिल्याबाई होलकर ने करवाया है और यहाँ पर omkareswer jyotirling की बहुत ऊंची बड़ी भवन में बाबा की मूर्ति स्थापित है। सोमवार को यहाँ बहुत लंबी लाइन होती है। ज्योतिर्लिंग शिव मंदिर जाने के लिए दो मार्ग है, एक तो आप नदी के द्वारा आ सकते हैं, दूसरा झूलता पुल है और एक पक्का पुल है। तीन मार्ग से आप मंदिर के परिसर तक पहुंच सकते हैं और इसी मंदिर के आस पर mamleswer jyotirling भी स्थापित है। कहते हैं कि दोनों ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने के बाद ही इस बारह ज्योतिर्लिंग का पुण्य प्राप्त होता है। तो इसलिए आप जब भी omkareswer जाएं तो नर्मदा नदी में स्नान कर ले। आप चाहे तो यहाँ से जल भी ले सकते हैं और जल जल ले, फूल फल लेकर के आप ओमकारेश्वर दर्शन भी कर सकते हैं और आसपास ही mamleswer jyotirling है, उसके भी दर्शन कर सकते हैं। दोनों का दर्शन का पुण्य समान माना जाता है। omkareswer jyotirling में आप चार बजे तक ही बाबा को जल अर्पित कर सकते हैं। चार बजे के बाद भगवान का श्रृंगार होता है, तो उसके बाद आपको जल चढ़ाने की अनुमति नहीं होगी। यदि आप स्पेशल दर्शन करना चाहते हैं तो मात्र तीन सौ तीन सौ रुपये की दर्शन की टिकट लेकर के omkareswer jyotirling के दर्शन कर सकते हैं। और जनरल दर्शन में आपकी लंबी लाइन होगी, तो आप अपनी श्रद्धा से लाइन में लगे रहें और बाबा के दर्शन करें।
बारह ज्योतिर्लिंग पर मैं एक अलग वीडियो बनाने वाली हूँ। उस वीडियो में मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि बारह ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने पर हर ज्योतिर्लिंग दर्शन करने का अपना एक अलग महत्व है। जैसे काशी के दर्शन से इंसान को मोक्ष प्राप्त होता है, मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने से बुद्धि विद्या की प्राप्ति होती है। इस तरह हर ज्योतिर्लिंग की अपनी अलग मान्यताएं हैं। ज़रूर अपने जीवन में बारह ज्योतिर्लिंग के दर्शन आप ज़रूर करें। और यदि आप परिक्रमा करना चाहते हैं तो narmada narmada nadi ki parikarma का भी बहुत महत्व, बहुत ही बड़ा महत्व है। बारह ज्योतिर्लिंग में हर ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने से इंसान को सिद्धि प्राप्त होती है, तो इसलिए अपने जीवन में बारह ज्योतिर्लिंग आप ज़रूर कंप्लीट करें। omkareswer jyotirling के बाद आप बगल में ही आसपास ही mamleswer jyotirling है, इसके बिना ये यात्रा आपको अधूरी मानी जाएगी। तो इसलिए आप यहाँ पर मैं mamleswer jyotirling के परिसर में पहुँच चुकी हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं इस तरह की यहाँ पर आसपास छः प्राचीन मंदिर है, उनके भी आप दर्शन कर सकते हैं। और mamleswer jyotirling बहुत ही आराम से दर्शन होती है, यहाँ भीड़ थोड़ी कम होती है, लेकिन इनके दर्शन के बिना ये यात्रा अधूरी मानी जाती है। तो mamleswer jyotirling आप दर्शन करें और दोनों के ज्योतन कर, दोनों के दर्शन करने के बाद ही आप अपने होटल आश्रम पहुँचे। यहाँ पर नर्मदा नदी पर आप डैम देख सकते हैं, यहाँ पे लोग नौका विहार का आनंद उठाते हैं। और यहाँ का जो भोजन पकवान है, खासकर पोहा है, यहाँ पे नॉर्थ इंडियन फूड आपको बहुत आसानी से मिलेगी। आप यहाँ पर चाय, यहाँ का जो मध्य प्रदेश का local food आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों।